इनके जो मंडे के प्रक्याशी हैं, एक दिन तो आते हैं और रोते हैं कि खुद कहते हैं, हमारे कहने से बहुत पहले खुद कहते हैं कि कॉंग्रेस की बेकार सवकार ने कोई काम नहीं किया, तो हम किस मुझ से इन लोगों के पास वोट लेने जाएंगे, ये खुद प्रतिव आए नहीं, ऐसे निकम्ली अबनकारी सरकार हैं और फिर दोनों मावेका जो हैं फिर से कांग्रेस की गोद में जाकर बैठ चार ले हैं, तो कहते हैं कि राहूल और प्यांका एक दम बेकार हैं, मोझी जी के सामने इनकी कोई क्लास नहीं है, कोई अकात नहीं है, ये भी प्र हुआँ है, मोझी जी के सामने उनकी कोई फैसित नहीं है, और मोझी जी कहां और ये कहां, और हमारे पास बजट मुनी है, हमने लोगों के काम भी पिराए हुए हैं, इस तरह उन्हों ने बियां दिये हैं, अब हमारे लिए बताने को रहा ही क्या है, इनके चो काले तो इस तरह के जबाजुबाब बुरा जबाब है ये सिर्फे क्राटिन केरेक्टर हो सकते हैं ये देश के कोई नेता या पर्थान मंत्री ही हो सकते और देश की जनता इनको जबाब देगी परिवारबाद की दिमर से यहां तक तो पहुच गए हैं लेकिन इसके आगे अब जनता जो नाधन है जनता इने इनका स्थान दिखाएगी और दोस्तों हमारे तपस भी हमारे क्या की हमारे योगी बोदीजी को हम 4 की 4 सीटे देंगे और 20% हम बोटिंग यहां पे करेंगे होते हैं या लोग सबा एक करेकरल के बाद सबका इनी लिस्ट आता है जिसमें उनकी मिम्मर आते हैं कि जिन नेताओने जिन एंपी ने अपनी बिल्कुल सासित निदी इमूज नहीं की लास्ट के तीन मोगों में से एक नाम प्रतिवा सिंग का था उनको दया नहीं आई मासूम हिमाचल की जनताओं की उन्होंने एक सांसब दी दी कि एक पाई किसी को नहीं दी दोस्तों ऐसी कठोर ऐसी भाव ही उनको दय नहीं आई माचल की गरीब जनता पर वो कोड़ों रूपे कहां गए सांसब निदी के ये जानना ये प्रशिन करना हमारा हमारा हक है और हम करेंगे और हम कर रहे हैं दोस्तों श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत